गुद मॉर्निंग एवरिवन वेल्कम बैक टो न्यू व्लोग कैसे हो आप सब लोग तो बच गए सुपर के साथ और यहां पे मेरी चाय वर रही है मॉस्ट चली पीजाई ही अभी बाहर दिखते हैं तो अभी साथ बजे और बहुत अच्छी दूप निकल के अगई है गुद ड्री ना कुदेची आयान है कि आता है पाणक्छी जाई ओ लिछ यहां थे ओ लुष्अ डिखते हैं तो जाई अता ही। कि आता है है। के ढम कि अवाज कुई लोगे पेला के बूल दो ना कि अवाज खुई लोगे भूलता नो ता ना बदधे के चिराक भी पेला वीडियों बोलता नू ता मुंमी आरे तम बादीलियो अम्हाँ अम्हाँ इटलू बादीलियो उच्वार ओगाँ बार गाद था इचछ बार एट बार जो कोई नहीं चालो मेरी चाई में में रखिया थी है पालक के पराठे बहुत Chun Air अजये हैं सबसे पहले उसकी रेसिपी देख लो तो नाश्ता बन गया है हम खाना खा लेते हैं जाना इंक पर जेह सुआ हमारी सुन गई का थे लेतेर हम बनादे पालक के पाणी उबाले है यहां पर दिया है ंधरीHHH पालक की नुनटे मेंद Those इन उबाल लेगा पारीघं़ सब्राबहिए…… कना ओ कर नहीं गोटबसे पालक काथ्यवत भी में और नीकल जायगा तो पालक को पहले पानी में बोईल जरूर ही कर ले तो चमत से मैंने अंदर डुबो दिया है और पालक को हम बैसे ज्यादा बोईल नहीं करेंगे कम से कम एक मेटD से भी कम टाम मेंशको बोयल करने देंगे वह भी फूल फ्लेम पर तो इसको मैंने अच्छ औरर अच्छ से कम टाइम में बोयल किया है Google फूल फ्लेम पर तो घैस बंद कर देना है तो पहले तो हम कर देंगे गेस को औुष और उसके बाद पालक निकालेंगे सारी चनी में तो चनी में सारी पालक निकाल गया आप वैसे बरफ अले थंडे पानी में भी डाल सकते हो और इसके उपर पानी भी डाल सकते हो वो आपके उपर है कि आपको क्या करना है तो पहले मैंने सारा पालक चनी में ले लिया है देख और आप पानी के अंदर भी डाल सकते हो और इसको भी नीतल ने देते हैं और साइड में अभी में तब तक मना लिए बाइक मैं तो इसमें बैस ज्यादा तुषका नहीं है हमारी पास जो तारी इसमें लाइक हता थाफ दीजित्यए शाष डाल के रात को बहुत लेना है और इ मेरा मखण हो गया है रेडी बंद कर दूँगी ब्लेंडर और मखण में बहार निखाल लोंगी तो मखण तो गया रेडी अभी बनाते है पालक की प्यूरी तो यह हमने छो ठंडा किया था पालक उसको हम डाल देंगे मिख्षी जार में तो पानी थोड़ा सा अगर रह जाता ह तो चलेगा उतना तो पर ज्यादा नहीं रहना चुहिए तो ये पालक को मैंने डाल दिया है मिक्षी जार में उसमें डालूँगी मैं अद्रक के टुकड़े दो फिर जाएगी मिर्ची दो अगर आपको तिखा पसंदे तो आप ज्यादा डाल सकते हो कियान की वज़ेश मैंन बंद करके हमें मिक्षी चला लेनी है और पेस्ट बना लेनी है तो ये मैं पेस्ट बना के डाल दूंगी बाउल में तो पहले हम पेस्ट डालेंगे आटा नहीं डालेंगे पेस्ट के हिसाब से आटा डालेंगे तो इसके उपर हम डाल देते हैं तील अगर तील आपको तो यह लेली मैंने अजवाइन और दुनों हाथ से ऐसे क्रश करके फिर हम डालेंगे इसके अनुसार, अभी क्या करेंगे कि अभी हम इसके उपर आटा डालेंगे, पहले आटा नहीं डालना है अभी इसके उपर में एक बाल जितना आटा डाल रही हूं, और साथ ही साथ में ह ये पहली बार डाल रही हूँ वरना तो मैंना दूद की जो मलाई होती है वही डाल हुँ हमेशा ओल की भी नहीं डालती पर आज गया हुआ कि मला एक खतम हो गई थी जैसा कि आपने दीखा कि मैंने मकहन बना दिया था तो तो तभी मैंने oil डाला है आप गी भी डाल सकते हो तो पहले सारे आटे को हम कलेंगे अच्छा से mix और पानी नहीं डालेंगे पानी सिर्फ साइड में रखेंगे पहले तो mix करेंगे हाथ हो से क्योंकि इसमें पानी डालने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी पानी सिर्फ मैंने यूज नहीं की है तो इसमें से आप आराम से दो लोगों के लिए पराठा बना सकते हो 800 ग्राम पालक और एक बाउल आठा गेहुका आठा रोटी वाला ही लिया है मैंने तो अच्छे से आठा गुन लेंगे देखो और इसमें मैंने कोई पानी नहीं डाला है आप देख सकत और वापिस थोड़ा से हम गुन लेंगे ताकि वो और आठे में मिक्स हो जाए तो यह आठा हमारा एकदम ही रेडी हो गया है एकदम सौफ्ट नरम रोटी जैसा आठा है पर आप यह आठा गुन दोगे ना तो और इसमें एक बात बताओ कि आप मलाई डालोगे ना तो क्य आठा सौफनेस आएगी पराठे में बात ही मत पूछो आप है ना ओल मत डालना मलाई ही डालना तो अभी हम बैल लेते हैं पराठा तो पहले तो मैंने लुआ ले लिया है राउंड राउंड शेप के और इसको डूबोंगी में आठे में आठे के अंदर अच्छे से डूब बेलते हैं वैसे हम बेल सकते हैं कोई लोग क्या करते है कि पराठी का आठा है ना मोटा रखते हैं तो मैंने यहां पर रोटी जैसे ही रखा है तो क्या है कि रोटी की तरह वो बेल जाएगा पराठा वरना तो कि आप कड़ा का आठा रखोगे तो आप कोई भी शेप का से पराठे सीखे जाते हैं तो वह वाला पार्ट मैंने यहां पर नहीं दिखा है सिर्फ यह देख लो कि मैंने बेला के साहे एक दम राउंचे भूग गया है और रोटी जैसा ही मैंने पतला बनाया है अगर आप मोटा बनाना चाते हो तो बना सकते हो तो मैंने सारे पराठे य oh oh झ क्या बन्या या क्या बना इंह बर महीं गनो सिंग्रां से जो ईने अउपड़ बाउ बटो भॉब दो तो बटोपार हो है थेलावना आ। यह नहीं पहरो क्य ह्या यह यह रगता ए बेभी, ओ बेभी, क्या गिया तुटू? बता वहीं, क्या गिया तुटू? छोले के रोखानी कानू कहा घया था? छोले स्कूले? अधे वाँ, त्या जैन्सों कही रूखिया ने आजए? रोडे रोडे? ओ ओ यह बच गए और किया नहीं क्या खाना है क्या है वो गुम्ला इसको मम्रा बोलते हैं क्या भुलते हैं बोम्ला नहीं कानू ले कि आये क्यों है क्यों क्यों कि चल्म विला है कि आज माले वयर पेदा पर ले पहले कि मज़ा जा उंदा जी बाइचा कि पीदा पर नेक्ष। और स्पाइब तो किया ने सीध्य चपल बेब पहन लिये है किया ने हेलोशूब ऐसे बोलो शूब शूब किसी की कमेंट थी शूब बोलने के लिए तो किया ने बोला है शूब किया गोलो शूब ममा बीबी एक आटवाएगी हूँ अबर बेड़ कर देने सीजा कर देन को तो चपल जर एक लहाँ है टो चंपल च्छ जर बार मुख्या देश्ट पल पसितने तो खाओ चै मैं तुख्या उच्छ तो खाओ जह तो खाओ ज़िआ ज तो खाओ चै मैं ने क्या खाना आपको क्या खाना यबवर क्यानकीasser क्याल की स्कूल से एक ही कंप्लेन आरी है रोज रोज गों कि क्यान को है न खाना कम पढ़ रहा है क्या कर दोनों रखे थे फिर भी कमपढ ःगर को तो मैं इमका बूला है यह है कि जब तक खाना खाता है, तब तक चुप रहता है बाद में रोने लगता है तो जब भी रोता है तो कियान को खानाenser करृते है मैंसे भी असर के ऊपर थोड़ा है यशा भी फील हो रहा है मुझे क्योंकि कियान को है भी पहले से ऐसा कि रूता हो या तो कुछ ना करने दे तो खाना खाने दे दो तो वो खाने बैठ जाता है मतलब उसको खाना नहीं खाना होता है ऐसे चटर पर तरस कुछ ना कुछ चाहिए मैं कौन हूँ? अमा तांटी क्यों बोल जाए हो? अमगी अज आपने क्या किया स्कूल में? राड़ा राड़ा राड़ा? रोते क्यों रोज रोज क्यों रोते हो आप? गंदी बाद नहीं? वाव गंबला गंबला ना क्यावाए है नहीं मम्रा क्यावाए बंबला नहीं मरा सुख रीख अने सुख रीख ममला हाँ ममला क्यान को हावी दो लेंड़़च साथ में सीख रहा है और हें इंगलिस तो वह से बहुत सीखी रहा है तो गंबला ममला सब कुछ हो रहा है ना बिटा? क्यान? चलो सबको बाई कर दो बाई कल मिलेंगे बोलो कल मिलेंगे ठीक से बोलो ना बटा सही से बोलो ना कुल में इस लेइस सब्सक्राइब लाइक कर दो इसके साथ वीडियो गांड रोते हैं बबाई कल वापिस मिलेंगे आज का रेसिपी जो है वह आप ट्राइए करिए और कल पिज़ा के लिए बहुत अच्छे अच्छी कमेंट आई तो घर पे ज़रूर एक बार बनाना और मुझे कमेंट में जहना मतलब बताना और ना बता सक हो तो इंस्ट्राग्राम पे भी आप शेयर कर सकते हों